क्यों टीम इंडिया पहनती है नीली जर्सी? क्या है नीली जर्सी के पीछे की कहानी? कहां से लिया जर्सी का रंग नीला? ICC T20 विश्वकप की शुरुवात 16 अक्टूबर से होने जा रही है जिसके लिए टीम इंडिया की नए जर्सी का भी ऐलान कर दिया गया है टीम इंडिया इस विश्वकप एक बार फिर से नई जर्सी पहन कर मैदान पर जल्वा बिखेरती दिखाई देगी टीम इंडिया की T20 विश्वकप जर्सी की बात करें तो वो एक बार फिर से हलके नीले रंग की जर्सी दिख रही है हाला कि अभी इस जर्सी को दिखाया नहीं गया है और उमीद की जा रही है कि भारते टीम इस जर्सी को पहन कर आगामी भारत बनाम आस्ट्रेलिया के बीच खेली जाने वाली तीन मैचों की T20 सीरीज में पहन सकती है लेकिन क्या आप सभी ने कभी ये सूचा है कि आखिर टीम इंडिया सिर्फ नीले रंग की ही जर्सी क्यों पहनती है और किसी और रंग की जर्सी क्यों नहीं पहनती अगर आप इस बार में नहीं जानते तो इंडियन क्रिकेट टीम के लिए इस वीडियो को अंतर तक जरूर द पहनी थी इससे पहले तक सीमित ओवर के क्रिकिट में सफेद रंग की जर्सी पहन कर हिला जाता था लेकिन 1985 में बैंसन एंड हेजेज विश्व चैंपेंशिप आफ ट्रॉफी में टीम इंडिया पहली बार नीली जर्सी पहन कर मैदान में उतरी मज़ेदार बात ये थी कि भारत की इस जर्सी को आस्ट्रेलिया के आयोजकों ने डिजाइन किया था उस दौरान टीम इंडिया ने नीली और पीली धारीदार जर्सी पहनी थी अब ये सवाल आता है कि सिर्फ नीला रंग ही क्यों और कोई और रंग क्यों नहीं तो इसका जवाब ये है कि नीला रंग राष्ट्रे द्वज में बने अशोक चक्र से लिया गया है भारती तिरंगे में कुल चार रंग है जिसमें केसरी को इसलिए नहीं चुना क्योंकि ये रंग पॉलिटिकल पार्टी को सम्भोधित करता है सफेद रंग को ले नहीं सकते थे और हरा रंग पडोसी मुल्क पाकिस्तान पहले ही ले चुका था जिसके बाद एक रंग बचा और वो था नीला जिसके बाद भारत की जर्सी नीले रंग की बनाई गई भारत की सबसे पहली जर्सी में नीला रंग भारत ने जबकि पीला रंग आस्ट्रेलिया ने डाला था भारत ने इस चैंपिन्शिप में जो जर्सी पहनी थी उस पर ना इंडिया का और ना ही किसी अन्य स्पॉंसर का नाम लिखा गया था जर्सी पर नाम लिखने का चलन साल 1992 के विश्व कप में चला जहां टीम इंडिया के साथ साथ खिलारियों का नाम भी लिखा गया इसके बाद सही टीम इंडिया पर नीले रंग का खुमार ऐसा चड़ा कि पूरे विश्वु में भारती टीम को Man in Blue के नाम से जाना जाने लगा साल 1985 से लेकर भारत ने अब तक जो भी जर्सी पहनी है उसमें मुख्ये रंग नीला रहा है हाला कि साल 2019 के विश्वु कप में भारती टीम ने ये परंपरा तोड़ी थी और भारत केसरिया रंग की जर्सी पहन कर मैदान में उतरी थी जिसके चलते भारत को केसरी रंग की जर्सी पहन कर वो मुखाबला खेलना पड़ा था कमेंट बॉक्स में जरूर बताईए कि आपको भारत की सबसे पसंदिदा जर्सी कौन सी लगती है ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजेगा और हमारे चैनल वन इंडिया को अभी जरूर सबस्क्राइब करें